क्या हाल है बच्चों, जल्दी से बताओ। हाँ, आज एक मिनट लेट हो गया, एक ज़रूरी कॉल था। ठीक है, क्या हाल है? तो कृष्णा, नीलू, संसार, कंचन, गंदा बच्चा भी है यार क्लास में, है ना। उसके बाद सर्वेश, मोहित है, निशा जायसवाल। ठीक है, तो शुरू करते हैं बच्चा आज के सेशन को, करें शुरू। तो geography शुरुआत करते हैं लेक्चर नंबर 2। और मैं बता देता हूं बच्चा, क्योंकि ये विजेता सीरीज है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया 60 दिन की सीरीज है। ताबड़तोड़ मेहनत करेंगे क्योंकि इसी में अपने को environment भी करना है, इसी टाइम में geography भी करना है। तो हम सेलेक्टेड टॉपिक 25 से 30 टॉपिक हम geography के आइडेंटिफाई किए हैं मैंने, और उतने ही टॉपिक मैंने environment के आइडेंटिफाई किए। तेजी से बढ़ेंगे और कुछ नया भी अपडेट रहेगा। वो बच्चे जो पहले मेरे सेशंस को देख चुके हैं, मैं फिर से बता दूं, मेरी हर क्लास में कुछ ना कुछ आपको नया मिलने वाला है। आज की क्लास में भी बहुत कुछ नया है। तो आगे बढ़ते हैं। आपने सेशन को लाइक शेयर नहीं किया तो फटाफट कर दो, और channel happy valley academy warriors को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए आप लोग। और ये ऐप है हमारी Happy Valley Academy, तो आने वाले पेड कोर्सेज सारे के सारे इसी पे होंगे। प्ले स्टोर पे जाइए, Happy Valley Academy को सर्च कीजिए, फटाफट डाउनलोड कर लीजिए। धीरे धीरे आपको ये सारा मटेरियल उस पर मिलने लगेगा। अभी क्लासेस के पीडीएफ आपको ऐप पे ही मिल रहे हैं। और ये पूरा 60 डे का क्रैश कोर्स टीम आपके सामने है ही है। I hope आपको ये मानना पड़ेगा कि हमने एक बेहतरीन टीम बनाई है, बेहतरीन हमारे पास अल्टीमेट एडुकेटर आपके सामने लेके आया हूं मैं। और चंचल सर और मुझे तो आप पहले से ही जानते हो। दो नए फैकल्टीज जो आपके सामने इंट्रोड्यूस किए गए हैं, BL Trivedi sir economy, I hope आनंद आ रहा होगा इकोनॉमी में, उनके पढ़ाने का जो स्टाइल है, एक्चुअल इकोनॉमी कैसे पढ़नी है, समझनी है, ये आपको मज़ा आ रहा होगा बड़े अच्छे से उनके साथ। और हमारा जो सी सेट की जो क्लास है आनंद पांचाल सर, उनके साथ भी आप अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। तो ये टीम रहेगी, सेम टीम हमारी पेड बैच में रहेगी। पेड बैच की डेट मैंने थोड़ा सा एक्सटेंड कर दी, तो 6 मई कर दी हमने पेड बैच की जो डेट है। पहले 500 बच्चों को 50% डिस्काउंट मिलेगा। फीस देख लो, जीएस की फीस 1 साल की 13,000, 2 साल की 23,000, 3 साल की 32,000। अगर ऑप्शनल लेना है 10,000 1 ईयर। और बेस्ट हमेशा ही जिन बच्चों को ऑप्शनल और जीएस दोनों लेना है वो कॉम्बो बैच ले सकते हैं, 12 महीने, 24 महीने, 36 महीने, सभी पे फर्स्ट 500 स्टूडेंट को 50% का ऑफ रहेगा। geographyoptional हिंदी माध्यम 2025, 26, 27 ये मैं ही आपको पढ़ाने वाला हूं। और उसके साथ ही जो हिस्ट्री ऑप्शनल है चंचल सर 2025, 26, 27, दो ऑप्शनल हमारे पास है और समय के साथ साथ बाकी सारे ऑप्शनल भी इंट्रोड्यूस कर दिए जाएंगे, टेंशन बिल्कुल मत लेना। शुरुआत करेंगे क्लाइमेटोलॉजी से। और क्लाइमेटोलॉजी में आज का जो, वैसे तो क्लाइमेटोलॉजी में बोल रहा हूं, लेकिन क्लाइमेटोलॉजी की शुरुआत करने से पहले हमें थोड़ी कुछ बेसिक चीजें समझनी होगी। क्लाइमेटोलॉजी तो प्रॉपर कल से शुरू करेंगे। सही हो गया बच्चा आप सभी लोग? <clears throat> ठीक है, तो क्लाइमेटोलॉजी के टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले हमें अर्थ का मोशन समझना होगा। पृथ्वी की जो गति है वो समझनी जरूरी है, क्योंकि पृथ्वी की जो गति है, चाहे वो रोटेशन हो, चाहे रेवोल्यूशन, घूर्णन हो या परिक्रमण, उसको समझेंगे तो हमें क्लाइमेटोलॉजी के बहुत सारे सब्जेक्ट्स, जो टॉपिक है, जो कंसेप्ट है, वो हमें समझ में आने वाले हैं। तो पहला जो हमारा टॉपिक है आज का, क्लाइमेटोलॉजी पे आगे बढ़ने से पहले, motion of the earth. And I am expecting कि upsc 2024 में हमारे मोशन ऑफ अर्थ से रिलेटेड एक क्वेश्चन आना चाहिए। क्वेश्चन कैसा हो सकता है वो भी हम आज की क्लास में ही देख लेंगे। तो आप जानते हो पृथ्वी एक जो उसका शेप है, एक गोलाब है, जियोड शेप है, वो अपने एक्सिस पे रोटेट करती है। सपोज ये अर्थ है तो अपने एक्सिस, जैसे आपने लट्टू देखा होगा ना, सबसे बेस्ट चीज दिखाता हूं मैं, बचपन में लट्टू के ऊपर आपने धागा बांध के उसको पकड़ के ऐसे खींच के मारा होगा, तो जब वो लट्टू घूमता है आपने देखा होगा वो लट्टू अपनी कील पे घूमता है, अपनी कील पे घूमता रहता है और साथ के साथ ऐसे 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 भी घूमता रहता है। तो हमारी अर्थ भी सेम ऐसी है, वो अपने एक्सिस पे भी घूमती रहती है, साथ के साथ सूरज के चारों तरफ भी चक्कर लगाती है। आ रही है बात समझ में? तो ये दो तरह की गतियां होगी, पहली होगी रोटेशन, सेकंड होगी रेवोल्यूशन। रोटेशन यानी कि अर्थ का अपने ही एक्सिस पे घूमते रहना, that is rotation. और अपने एक्सिस पे घूमते घूमते वो सूरज के चारों तरफ भी ऐसे चक्कर काट रही है, that is revolution. ठीक है बच्चा, तो ये देख लो, ये यहां पे इस इमेज को देखो, this is सन, ये हमारा सोलर सिस्टम का है ना हेड है, हेड ऑफ the family है। और ये चारों तरफ देखो, ये अर्थ देखो, ये बच्चा अपने भी एक्सिस पे घूम रही है और साथ के साथ सूरज के चारों तरफ भी घूम रही है। आ रही है बात समझ में? तो जो सूरज के चारों तरफ ये चक्कर काट रहे हैं, चाहे अर्थ हो, चाहे मार्स हो, जुपिटर हो, सैटर्न हो, यूरेनस हो, नेपच्यून हो, वो सूरज के चारों तरफ जो चक्कर काटते हैं उस मोशन को हम क्या बोलते हैं? That is revolution. Revolution है वो।
परिक्रमण, जो इस चारों तरफ चक्कर काट रहे हैं, और जो हर ग्रह अपने एक्सिस पे चक्कर काट रहा है, that is अपने एक्सिस पर, अपने ही एक्सिस पर जो चक्कर काट रहा है, that is rotation, घूर्णन बोलते हैं बच्चा उसको। अब जो आज की हमारी क्लास का मेन मोटिव रहेगा, ये जो रोटेशन है और ये जो रेवोल्यूशन है, इन रोटेशन और रेवोल्यूशन का इंपैक्ट क्या है। मैंने कल भी बताया था, upsc एप्लीकेशन पे चला गया बच्चा, अभी ये पुरानी बात हो गई है ना। अर्थ 23 घंटे इतने मिनट और इतने सेकंड में अपने एक्सिस पे चक्कर काट लेती है, 365 दिन इतने घंटों में सूरज के चारों तरफ चक्कर काटती है, दिन हो गए पुराने। अब इसका एप्लीकेशन वाला पार्ट उस पे जाएंगे, तो वो थ्योरी वाला पार्ट और एप्लीकेशन वाला पार्ट दोनों ही हमारी क्लास में रहेगा। ठीक है बच्चा, गुड आफ्टरनून। तो आ जाओ, सबसे पहले सौर मंडल में पृथ्वी की जो गतियां है, दो तरह की गति है, जो अपने एक्सिस पे उसको that is called घूर्णन या परिभ्रमण गति, और जो सूरज के चारों तरफ that is annual motion या रेवोल्यूशन है ये। तो घूर्णन क्या है? रोटेशन। रोटेशन है अर्थ के अपने ही एक्सिस पे, अपने ही एक्सिस पे घूमना। और रेवोल्यूशन क्या है? अर्थ का सूरज के चारों तरफ घूमना, that is revolution. Revolution. दो तरह के मोशन हो गए बच्चे, दो तरह के मोशन हो गए। जैसे आपने देखा होगा 24 घंटे, अभी दोपहर है, 3-4 घंटे बाद इवनिंग हो जाएगी, फिर रात हो जाएगी, फिर अगले दिन का सुबह होना, वो सब का सब क्या है? रोटेशन। अभी हमारा समर सीजन शुरू हो गया, कुछ टाइम के बाद हमारा विंटर सीजन, 5-6 महीने के बाद विंटर सीजन आ जाएगा। वो विंटर सीजन क्यों आया? That is just because of revolution, क्योंकि हमारी अर्थ सूरज के चारों तरफ चक्कर काट रही है, उसके चलते वो हमारा सीजन चेंज हुआ। तो ऐसे कितनी चीजें हैं जो रेवोल्यूशन के इफेक्ट के कारण आ रही है, और ऐसी कितनी चीजें हैं जो रोटेशन के इफेक्ट के कारण आ रही है, वो हमें समझना जरूरी है। ठीक है, आ जाओ। तो ये पृथ्वी अपने एक्सिस पे चक्कर काट रही है, लेकिन ये बिल्कुल ऐसी सीधी नहीं है बच्चा, है ना, ये सीधी नहीं है, ये थोड़ा सा झुकी हुई है, ये थोड़ा सा झुकी हुई है अपने एक्सिस पे, थोड़ा सा ये झुकी हुई है, थोड़ा सा झुकी हुई है। अगर हम इसको ऐसे ले, ये लो, ये लो, ये सपोज करो this is axis, ये एक्सिस है, एक्सिस मतलब अक्ष है, अक्ष मतलब अक्ष क्या है, पृथ्वी का अक्ष क्या है? वो एक इमेजिनरी लाइन जो अर्थ के सेंटर से होती हुई जा रही है, इधर नॉर्थ पोल से होते हुए और इधर साउथ ज्योग्राफिकल पोल से होते हुए खींची जाती है। ये एक्सिस हो गया। अब इस एक्सिस से हमारी पृथ्वी बिल्कुल सीधी नहीं है बच्चा, थोड़ा सा ये झुकी हुई है, तो यहां पे एक एंगल बनाती है, ये है 23.5 डिग्री का कोण। तो अपने अक्ष पर पृथ्वी 23.5 डिग्री झुकी हुई है। क्यों झुकी? ये झुकने का कारण क्या है? जब हमारे प्लैनेट्स बन रहे थे, हमारा सोलर सिस्टम बन रहा था, इनिशियली इसको ये वाला पोजीशन मिला, थोड़ा झुका हुआ। आ गई बात समझ में? तो ये हमारा अक्षीय झुकाव है। उसके साथ साथ एक और, कई बार आपने एंगल सुना होगा, एक बार तो इसको हम बोलते हैं tilted axis. This is tilted axis. ये कितना है? 23.5 डिग्री ये झुकी हुई है। उसके साथ क्योंकि हमारी अर्थ क्या कर रही है, सूरज के चारों तरफ भी चक्कर काट रही है, तो चारों तरफ जब चक्कर काटती है तो वो एक प्लेन का निर्माण करती है। प्लेन मतलब एक कक्ष का निर्माण करती है, एक तल को बनाती है। उस तल के साथ जो उसका एंगल है ये वाला, that is 66.5 degree. दो चीजों का याद रखना है आपको। ये वाला, ये उसका अक्षीय झुकाव है, ये वाला जो एंगल है उसका, ये उसका ऑर्बिटल प्लेन है, कक्षीय समतल से उसका कोण है। बोलो। तो ये देखिए बच्चा, तो अर्थ जब सूरज के चारों तरफ चक्कर काटती है बच्चा, रेवोल्यूशन लेती है, कभी वो सन के नजदीक होती है, कभी दूर भी होती है, इसीलिए ये इसका जो, हाँ, ये कक्षा है, ये दीर्घवृत्तीय कक्षा है, जिसको हम एलिप्टिकल जो ऑर्बिट बोलते हैं। दीर्घवृत्तीय कक्षा कभी नजदीक है कभी दूर है। तो घूर्णन के बारे में मैंने आपको बताया, what is rotation. Rotation क्या है? पृथ्वी का जो अक्ष है, पहले मैंने एक्सिस बताया, वो काल्पनिक रेखा है, यह उसके कक्षीय सतह से, ऑर्बिटल प्लेन से 66.5 डिग्री का कोण बनाती है, और जो उसके कक्ष से जो पृथ्वी का जो झुकाव है वो कितना है बच्चा? 23.5 डिग्री। तो इस वाले फिगर से कभी कंफ्यूज मत होना, ये इसका ऑर्बिटल प्लेन से एंगल है। जो समतल है वह समतल जो परिक्रमण कक्षा के द्वारा बनाया जाता है, इसी को ही हम बोलते हैं ऑर्बिटल प्लेन। मैं दिखाने की कोशिश करता हूं। देखो, दो चीजें समझते हैं। ये हमारा सन था बच्चा, बीच में सन, चारों तरफ प्लैनेट्स इसके चक्कर काट रहे हैं। लेकिन एक समस्या और है बच्चा, अभी ये वाला जो इमेज है ये बिल्कुल ट्रू इमेज नहीं है। कारण, आपको कारण पता है? अगर मैं कहूं ये जो इमेज नजर आ रही है ये वास्तविक इमेज नहीं है। मतलब स्पेस में हमारा सोलर सिस्टम काम कैसे कर रहा है उसको सही तरीके से नहीं दिखा रहा। कारण क्या है? इसमें हमने ये प्लैनेट्स तो चारों तरफ इसके रिवॉल्व होते दिखा दिए, लेकिन हमारा सन का भी तो मोशन है, सन भी तो चक्कर काट रहा है बच्चा, सन भी तो चक्कर काट रहा है किसी का, तो सन तो हमने यहां पे स्टैटिक दिखा दिया। तो ये इमेज है, ये ट्रू इमेज नहीं है। मतलब सन को यहां हमने स्टैटिक दिखा दिया, लेकिन सन स्टैटिक है ही नहीं, समझाने के लिए दिखाया है। एक बात तो याद रखना, सन भी स्टैटिक नहीं है, वो भी हमारी जो गैलेक्सी है, आकाशगंगा है, वो भी उसके सेंटर के चारों तरफ चक्कर काट रहा है। तो हम यहां सन को स्टैटिक दिखा दे रहे हैं, वो आपको समझाने के लिए। तब आपके मन में प्रश्न उठेगा तो सर जी एक्चुअली ये दिखता कैसा है, मतलब फिर ये सन और ये ग्रहों का स्पेस के अंदर पोजिशनिंग कैसी है, इनको कैसे समझा जा सकता है। तो ये वाली इमेज देखिए बच्चा, ये देखो ये सन है, ये सन भी क्या कर रहा है, ये सन भी स्पेस में इसका भी मोशन है, और ये प्लैनेट्स है जो इसके चारों तरफ चक्कर काट रहे हैं। दिख रहा है आपको? एग्जैक्टली एग्जैक्टली ऐसा है। देखो इसको, समझ में आ रहा है? जल्दी से बताइए, बोलो। तो सन तो बच्चा ये है, ये लगातार मूव कर रहा है, सन भी लगातार मूव कर रहे हैं और हमारे प्लैनेट्स इसके चारों तरफ घूम रहे हैं। तो वो जो हम देखते हैं वो सिर्फ समझने के लिए देखते हैं, एक्चुअल पोजीशन ये है। हम क्या देखते हैं इसको इस पोजीशन में देखते हैं, क्योंकि इसको हमने स्टैटिक कर दिया, स्टैटिक तो है ही नहीं, कैसे कर दिया हमने। चलो चले, तो अभी हम जो बात कर रहे हैं ऑर्बिटल प्लेन की बात कर रहे थे, मैं आपको बता देता हूं दो तरह के हमारे, हमने अभी तक बात की। एक अर्थ का रोटेशन है जो अपने ही एक्सिस पे, एक रेवोल्यूशन है जो सन के चारों तरफ है। सेम ये मून है, ये मून भी क्या कर रहा है, ये भी अपने एक्सिस पे रोटेट कर रहा है और अर्थ के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है। ये प्लेनेटरी मोशंस हमारे ऐसे ही है। फिर जो मैंने बोला जो ऑर्बिटल प्लेन है, आप समझ रहे होगे ना वो ऑर्बिटल प्लेन क्या है, सर जी बता दो एक बार मुझे। ये अर्थ है बच्चा, ये अर्थ सूरज के चारों तरफ चक्कर काट के एक ऑर्बिट बनाया इसने, ठीक है। और ये जो पूरा प्लेन इसने डेवलप किया that is orbital plane. इस ऑर्बिटल प्लेन से जो झुकाव है वो 66.5 डिग्री का है। इसको ऐसे समझने की कोशिश करो, ये ऐसे अर्थ क्या कर रही है बच्चा, सूरज के चारों तरफ चक्कर काट रही है। ये इसका ये ऑर्बिट है, ये दीर्घवृत्तीय रूप से सूरज के चारों तरफ चक्कर काट रही है। तो ये पूरा का पूरा जो ये प्लेन बना है, ये पूरा जो इसके चारों तरफ ये क्षेत्र है, ये जो चक्कर काट रही है, ये आपका एलिप्टिकल प्लेन है। इससे वो 66.5 डिग्री का जो झुकाव हम बोलते हैं, 66.5 डिग्री, वो ये है। अब जब वो अपने ही एक्सिस से, अर्थ ऐसी है, अपने एक्सिस से वो थोड़ा सा जो झुकी हुई है, ये वाला जो झुकाव है, ये वाला जो झुकाव है, ये वाला सीधी नहीं है, सीधी नहीं है, थोड़ा सा ऐसे झुकी हुई है, तो ये वाला जो एंगल है वो 23.5 डिग्री है। बात आई समझ में? तो ऑर्बिटल प्लेन समझ में आया, ऑर्बिटल प्लेन का एंगल समझ में आ गया। चलते हैं, आ जाओ वापस से आ जाओ, समझते हैं। तो ये कक्षीय समतल है जो, ये देखो अब लैंग्वेज को समझो, वह समतल जो परिक्रमण कक्षा के द्वारा बनाया जाता है, that is called orbital plane. पृथ्वी अपनी धुरी पर और अपने एक्सिस पे वेस्ट से ईस्ट रोटेट हो रही है, है ना, इक्वेटोरियल रीजन में अगर हम उसकी गति देखें विषुवत रेखीय क्षेत्र में, तो 1600 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से। आप ये सोचोगे अरे सर 1600 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से अर्थ रोटेट हो रही है, अपने को तो दिख ही नहीं रही। भाई आपका कहना क्या है सर जी, आप ये मान के चलो कोई तस्तरी है, वो तस्तरी बहुत तेजी से घूम रही है और हम भी उसके ऊपर बैठे हैं, तो अगर हम उसके ऊपर बैठे हैं तो ये ऊपर वाला सिस्टम है ना, ये हमें घूमता हुआ क्यों नहीं दिख रहा? ये वायुमंडल हमें घूमता हुआ क्यों नहीं दिखता? ये सब कुछ चारों तरफ घूमते हुए क्यों नहीं दिखते? कारण क्या है? हमारे साथ साथ हम भी घूम रहे हैं, हमारे आजू बाजू का एटमॉस्फेयर, क्यों? अर्थ की ग्रेविटी ने, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल ने उसको बांधा हुआ है। तो आप, हम घूमे, हमारे साथ एटमॉस्फेयर, सब कुछ हमारे साथ ही चल रही है। तो ये वजह है कि हमें सब कुछ, ये सब कुछ स्टैटिक दिखता है। सब कुछ स्टैटिक दिखने का कारण ये है। चले, तो ये 23 घंटे 56 मिनट 4 सेकंड में एक चक्कर लगा लेती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? हम दैनिक गति बोलते हैं, ठीक है। और इसी से हमारा डे एंड नाइट हमारा हो रहा है। हम जो डेट डिसाइड कर रहे हैं, आज सोमवार, कल मंगलवार, परसों बुधवार, फिर बृहस्पतिवार, वो सब कुछ इसी वजह से हो रहा है। नेक्स्ट चलते हैं, आ जाओ, थोड़ा सा तेजी से दौड़ते हैं। तो आया समझ में बच्चा?
किस तरीके से एक प्लेन बना रही है हमारी अर्थ। फिर आया इफेक्ट ऑफ this rotation. अगर ये रोटेशन होता है तो इस रोटेशन की वजह से क्या क्या होता है। तो पहला डे एंड नाइट, दिन और रात का होना, जस्ट because of rotation. क्यों? 24 घंटे में चक्कर काट रही है तो कभी उसका एक हिस्सा सूरज के सामने, दूसरा हिस्सा सूरज से दूर। जो सन के सामने उसका फेस है वहां पे दिन, और जो सन के बैक साइड में वहां पे रात। ये देख लो, ये देख लो, ये क्या कर रही है, आधे हिस्से में दिन, आधे हिस्से में रात। अब हुआ कैसे, बिल्कुल ऐसे ऐसे चल रहा है अर्थ बच्चा, देखो ऐसे ही रोटेट कर रही है, वेस्ट से ईस्ट की ओर रोटेट कर रही है। तो जो जो हिस्सा सूरज के सामने आता जा रहा है, तो इस चमक वाले हिस्से पे क्या है, इस चमक वाले हिस्से पे हमारा डे है, यहां पे डे है, और इसी अंधेरे वाले हिस्से पे ये क्या है, नाइट। तो दिन और रात का होना किस पे डिपेंड करता है, किस पे, अर्थ के रोटेशन पे। ठीक है, एक बच्चा कह रहा है सर जी कमेंट सेक्शन भी देख लो। कमेंट सेक्शन देखूंगा, 60 दिन है बच्चा, बताओ क्या दिखाना चाहते हो, क्या दिखाना चाहते हो कमेंट सेक्शन में। आपके जितने भी सवाल आएंगे सबके जवाब मिलेंगे सेशन में। विजेता सीरीज है, थोड़ा तेजी से दौड़ना होगा, पावरफुल पंच मारने होंगे। चले ठीक है, तो ये डे एंड नाइट हो गया बच्चा, आया समझ में। जो हिस्सा सन के सामने है, जो हिस्सा सन के सामने है वहां पे डे, और जो हिस्सा दूसरी साइड है वहां पे नाइट। तो डे एंड नाइट किससे जुड़ा हुआ है बच्चा, ये रोटेशन से जुड़ा हुआ है हमारा। नेक्स्ट क्या कारण होगा, सेकंड प्रभाव क्या है। अब इसने बोला एक लाइन ऑफ आपकी है इल्यूमिनेटेड सर्किल है बच्चा। इल्यूमिनेटेड सर्किल क्या होता है ये इल्यूमिनेटेड सर्किल, मैं आपको बताता हूं। आप एक चीज बताना जरा, ये वाला सेम डायग्राम देखो, सेम डायग्राम आपने देखा, ये देखो जितना हिस्सा चमक रहा है, अब इसके चारों तरफ घुमा दो इसको, एक सर्किल बनेगा। इस सर्किल के इधर तो क्या है, नाइट, और इस सर्किल के इधर क्या है भाई, अर्थ तो गोल है ना, चारों तरफ खींच के लाएंगे इस लाइन को, इधर क्या है, डे। तो ये क्या है, एक प्रदीप्त वृत्त बोलते हैं हम इसको। एक बार समझ लो, यहां पे कह रहा है क्या, ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है उसको हम बोलते हैं इल्यूमिनेटेड सर्किल। और अगर सुन लो बच्चा, ये एग्जैक्ट पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते, यानी कि 12 घंटे का दिन 12 घंटे की रात, अगर ये बिल्कुल ऐसे सीधी होती, सूरज यहां से किरणें आ रही है बच्चा सूरज की, तो अगर ये बिल्कुल सीधी होती तो इस वाले हिस्से में एग्जैक्टली हाफ आधे हिस्से में दिन 12 घंटे का और इधर 12 घंटे की रात, अगर सीधी होती। लेकिन पृथ्वी क्या है बच्चा, थोड़ी सी झुकी हुई है, ऐसे थोड़ी सी झुकी हुई है, थोड़ी सी झुकी हुई है। अब इसकी पोजीशन कुछ ऐसे है, अर्थ की पोजीशन ऐसे ना होके ऐसे है अर्थ की पोजीशन। तो किसी हिस्से पे अब क्या है, इक्वल डे एंड नाइट नहीं है। तो याद रखना डे एंड नाइट, सुनो, डे एंड नाइट का होना किससे जुड़ा हुआ है? This is related to rotation, rotation. लेकिन अगर वो बोल दे डे एंड नाइट के ड्यूरेशन में फर्क आ जाएगा, तो वो किस कारण से? वो अपने एक्सिस पर टिल्टेड है। अगर इसका ड्यूरेशन भी ऐड कर दे, वो दिन और रात की अवधि, दिन बड़ा रातें छोटी, कभी रातें बड़ी दिन छोटा, तो उसमें एक डायमेंशन क्या और आके ऐड हो गया, उसका अपने एक्सिस पे टिल्ट होना, अपने अक्ष पे झुका हुआ होना। इसमें एक और फैक्टर आके जुड़ेगा, थोड़ा सा इंतजार करो कि दिन और रात की अवधि का जो ड्यूरेशन है, सर्दियों में देखा होगा ना, 13-13 14-14 15 घंटे की रातें, 6 बजे ही सूरज छिप जाता है, अगले दिन सुबह 7-8 बजे निकलेगा। गर्मियों में 7:30 7:45 बजे सूरज छिपेगा, सुबह 5:30 बजे फिर तैयार बैठा है। तो क्या वजह है उसकी? तो उसकी वजह पे भी आएंगे, है ना। ड्यूरेशन का फर्क का एक कारण तो क्या है, उसका अपने अक्ष पर झुका हुआ होना, ये भी डिसाइड करेगा। लेकिन एक और फैक्टर है, उस पर भी हम जल्दी आ रहे हैं। बात आई समझ में? चलते नेक्स्ट चलते हैं। तो इल्यूमिनेटेड सर्किल का पता चल गया। अच्छा, तो पहला जो कारण इफेक्ट था, फर्स्ट इफेक्ट था दिन और रात का होना, वो किससे जुड़ा हुआ है? रोटेशन। रोटेशन मतलब घूर्णन और परिभ्रमण। याद रखना बच्चा, परिभ्रमण। एक और शब्द है परिक्रमण, हिंदी में एक और शब्द है परिक्रमण, that is revolution. जो सूरज के चारों तरफ घूमती है उसको रेवोल्यूशन बोलते हैं। तो कई बच्चे परिक्रमण में और परिभ्रमण में कंफ्यूज हो जाते हैं। परिक्रमण is for revolution and परिभ्रमण is for rotation. मैं तो आपको सिंपल ही कहता हूं, आपके जितने भी सब्जेक्ट है, जैसे geography हुआ, environment हुआ, साइंस टेक हुआ और इकोनॉमी हुआ, इन सब्जेक्ट को अगर आप इनके टेक्निकल जो इंग्लिश टर्म है उनसे समझोगे तो थोड़ा ज्यादा बेहतर होगा हमारे लिए। सेकंड कहता है समय का मापन। ये समय का मापन क्या होता है, बोलो? समय का मापन क्या होता है भाई? आप करते हो ना, समय का मापन भी किससे होता है? रोटेशन से। आज कौन सा दिन है? आज कौन सा दिन है? होली कब है? होली, अरे गब्बर बोलता है ना, होली कब है? होली।
तो कैसे काउंट कर रहे हो? दिन बदलेंगे। होली तो चली गई गब्बर साहब, 25 मार्च की थी। तो ये जो टाइम काउंट है कि आज मंगलवार है, कल बुधवार है, परसों बृहस्पतिवार होगा, फिर फ्राइडे होगा, किसकी वजह से? Measurement of time, that is just because of rotation. ठीक है। थर्ड ये क्या कहता है? दिन के अलग अलग समय। अभी आप मेरी 1 बजे क्लास शुरू होती है, आप बोलते हो गुड आफ्टरनून सर। इवनिंग में 5 बजे की क्लास होगी, आप बोलोगे गुड इवनिंग सर। रात को मुझसे बात होगी, बोलोगे गुड नाइट सर। तो समय के अलग अलग पहर है, जो मॉर्निंग हुआ, आफ्टरनून हुआ, इवनिंग हुआ, उसके बाद नाइट हुआ, वो सब भी किसकी वजह से ही है? तो दिन के अलग अलग समय स्थितियां वो भी रोटेशन से ही डिसाइड होती है। अब सुन लो, अब मैं कहता हूं हमारी ग्लोब पे कौन कहां कब किस पोजीशन में बैठा हुआ है, उसका निर्धारण, determining the position of a place on the globe. आपकी और मेरे कोऑर्डिनेट्स क्या है? मैं कहां स्थित हूं? मैं जयपुर में हूं, राजस्थान में हूं, तो मेरी स्थिति का निर्धारण आप में से कोई बिहार में होगा, कोई वेस्ट बंगाल में होगा, कोई मध्य प्रदेश में, कोई महाराष्ट्र में, कोई कर्नाटका में, कोई हरियाणा, पंजाब, अलग अलग क्षेत्र में बैठे होगे ना। इसका निर्धारण कैसे करते? अब आप बोलोगे सर जी समय और स्थान का निर्धारण तो हमें किसके लिए चाहिए? समय और स्थान के निर्धारण के लिए तो हमें अक्षांश और देशांतर रेखा चाहिए। अब आप एक चीज बताओ, जो हम टाइम कैलकुलेट करते हैं, एक चीज हमने बोला 24 घंटे में पृथ्वी अपने एक चक्कर को काट लेती है, हमने बोला 360 डिग्री घूम गई, घूम गई ना, तो फिर हमने बोला प्राइम मेरिडियन बनाओ, 180 इधर लेके जाओ, ठीक है, फिर 180 इधर लेके आओ, फिर और इन कोऑर्डिनेट्स पे आने के लिए अगेन हमें रोटेशन की वजह से ही हमें ये रास्ता नजर आया है। थोड़ा सा सुनो बच्चा, थोड़ा सा एप्लीकेशन में जा रहा हूं। कल मैंने आपको बताया था ना, कल का पेपर एनालिसिस किया था, ये अभी तक आज तक की मेरी क्लासेस में मैंने सिर्फ यही बताया था, दिन और रात का होना, एक दो चीजें और, ये दो तीन पॉइंट और ऐड कर रहा हूं क्योंकि मुझे लग रहा है थोड़ा सा upsc एप्लीकेशन में जा रहा है, अप्लाइड नॉलेज पूछ रहा है। तो अगर वो आपको दे दे समय का मापन, थोड़ा आप घबरा ना जाओ, बात तो सेम ही है, बस उसको मैंने लिख के बता दिया आपको। आ रही है क्या बात समझ में? उसके बाद कहता है ग्लोब पे स्थान की स्थिति का निर्धारण। अब मैंने कहा जो हमारी प्रीवेलिंग विंड्स है, जैसे ट्रेड विंड है, वेस्टर्लीज है, पोलर ईस्टर्लीज है, या हमारी ओशियन करंट्स है, महासागरीय धाराएं है, जो हमारी प्रीवेलिंग विंड्स एंड महासागरीय धाराएं, उनकी दिशा का निर्धारण मैंने आपको कई बार बताया है, आज दोबारा से बताता हूं। जब अर्थ अपने एक्सिस पे रोटेट करती है तो रोटेशन के कारण एक डिफ्लेक्टरी फोर्स काम करता है, कोरियोलिस फोर्स पैदा होता है, और उस कोरियोलिस फोर्स से क्या होता है, डिफ्लेक्शन पैदा होता है। उत्तरी गोलार्ध में पवनें दाईं साइड, दक्षिणी गोलार्ध में पवनें बाईं साइड। सेम धाराएं भी, क्योंकि पवन का अनुसरण करती है, विंड्स को फॉलो करती है, तो धाराएं भी राइट साइड और लेफ्ट साइड की ओर डिफ्लेक्ट हो जाती है। तो प्रचलित हवाओं और महासागरीय धाराओं की दिशा पर प्रभाव किसका है, रोटेशन का। नेक्स्ट पॉइंट जो number 1, this is number 2, number 3, this is number 4, this is number 5, next is number 6, दैनिक ज्वार के समय में अंतर। जो डेली टाइड आता है, डेली टाइड आता है, देखो टाइड कैसे आता है, बात करते हैं जरा। टाइड कैसे आता है? टाइड आता है सूरज और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल अर्थ पे काम करता है। अब सपोज करो, सुनो, आज सुन लो, यहां पे मून है, सपोज करो ये कोई प्लेस है, यहां पे अभी x1 है, this is x1, यहां पे टाइड आ गया, टाइड आ गया। अब ये स्थान 24 घंटे बाद वापस से यहां पे आएगा, लेकिन वापस से यहां आएगा तो ये तो थोड़ा आगे निकल जाएगा, थोड़ा आगे निकल जाएगा, तो इसको कवर करने के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगेगा अर्थ को। यानी कि जो इसका अंतर आ रहा है, जो पैदा हो रहा है कि ये जो हर स्थान पे, जैसे आज यहां सपोज करो सुबह 11 बजे टाइड आया x1 पे, नेक्स्ट डे 11 बजे नहीं आएगा, 11 बज के 12 मिनट है ना, या 11 बज के 13 मिनट के आसपास आएगा। क्यों? Rotation, just because of rotation. ये स्थान थोड़ा सा आगे चला गया है, तो 24 घंटे बाद सेम पोजीशन नहीं है, थोड़ा सा आगे जाना होगा अगर सेम पॉइंट पे हमें टाइड को लेके आना है। बोलो, तो ये इफेक्ट ऑफ रोटेशन है। क्लियर आया समझ में? लेकिन यहां एक चीज लिखो, यहां पे दिन रात का होना तो लिखा है बच्चा, दिन रात का होना तो लिखा है, दिन रात के जो अवधि है, जो ड्यूरेशन है, duration of day and night, वो नहीं लिखा हुआ। डे एंड नाइट के ड्यूरेशन में डिफरेंस होने का रीजन सिर्फ और सिर्फ रोटेशन नहीं है। रोटेशन की वजह से डे एंड नाइट होगा, लेकिन वो डे एंड नाइट का ड्यूरेशन 12 घंटे, 6 घंटे, 5 घंटे, 7 घंटे क्या होगा, उसमें कुछ और भी चीजें हैं। इसलिए जब upsc का स्टेटमेंट आएगा तो सोच समझ के जवाब देना है। चलते हैं। अगर ये कह रहा है अगर अर्थ घूमना बंद कर दे, भाई पृथ्वी ये जो घूम रही है घूमना बंद कर दे, स्टैटिक हो जाए, तो क्या होगा? आधे हिस्से पे सूरज की रोशनी हमेशा, आधे पे नहीं। तो जहां रोशनी वहां टेम्परेचर ज्यादा, जहां रोशनी नहीं वहां पे ठंडा। तो एक हिस्सा गर्म एक्सट्रीम और एक हिस्सा एक्सट्रीम कोल्ड, तो लाइफ का पॉसिबिलिटी नहीं है। तो ये देखो सूर्य के एक तरफ वाले भाग में हमेशा दिन होगा, जिसके कारण लगातार वहां पे गर्मी मिलेगी, दूसरे भाग में अंधेरा रहेगा, वहां ठंड होगा। इस अवस्था में मतलब लाइफ की पॉसिबिलिटीज क्वेश्चन मार्क में आ जाएगी।
कि फिर जीवन कहां से आएगा। आज जितनी बायोडाइवर्सिटी है उसके पीछे जैव विविधता का होना, biodiversity richness, biodiversity, this is also related to rotation. ये लो, upsc ऐसा आ गया फिर क्या कर लोगे? upsc ने जैव विविधता को पृथ्वी के रोटेशन से जोड़ दिया, जोड़ दिया environment को रोटेशन से। अरे सर ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था, कहीं आया ही नहीं था, किसी किताब में लिखा ही नहीं, ना किसी एनसीईआरटी में, ना किसी स्टैंडर्ड बुक में। अरे तो नहीं लिखा है ना भाई, एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन है, ऐसे ही आएगा। एप्लीकेशन का मतलब ही क्या होता है? नॉलेज का अप्लाइड फॉर्म। बोलो। फिर कहता है revolution, what is this revolution? आधा घंटा हो गया सेशन को, एक बार लाइक कर दो, शेयर कर दो। चैनल आपका ये Happy Valley Academy जबरदस्त तरीके से आपके लिए तैयार है। तो यार इतनी अच्छी टीम लेके आए आपके सामने, तो चैनल को लाइक करना, वीडियोस को शेयर करना और चैनल का सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप ही हमें मोटिवेशन दोगे बच्चा, तो आपका तो इतना कमिटमेंट बनता है, एक बार लाइक और शेयर करो, करो इसको। हाँ मैं देख लेता हूँ आपके तब तक कुछ कमेंट होंगे तो। ठीक है, बढ़िया, बेहतरीन। अर्थ नहीं घूमेगा तो यस प्रॉब्लम है बच्चा। अगर अर्थ का इंटीरियर पार्ट सुन लो, अर्थ का जो कोर है, अगर कोर के अंदर का भी मोशन रुक गया तो समझो हमारा जो उसके बाद हमारी अर्थ पे लाइफ का एग्जिस्टेंस वैसे ही खतरे में आ जाएगा। अगर अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड, वो मैग्नेटिक फील्ड में भी क्या है, चर्निंग मोशन काम कर रहा है अंदर, अगर वो चर्निंग मोशन वो भी रुक गया तो हमारा वीक मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा। वीक मैग्नेटिक फील्ड होगा, हमारे स्पेस रेडिएशन अर्थ पे आएंगे, आप और हमारा जीवन वैसे भी क्वेश्चन मार्क में आ जाना है। तो गति होना जरूरी है, गतिशीलता प्रकृति का नियम है। तो आपको भी लगातार स्टैटिक नहीं होना, दौड़ते रहो, बढ़ते रहो, नॉलेज को अपग्रेड करते रहो। ठीक है, ठीक है।
तो अब ये कहता है सेकंड हमारा जो मोशन है क्या है, अर्थ सूरज के चारों तरफ चक्कर काटती है। अब सूरज भी चक्कर काट रहा है, हर कोई किसी ना किसी का काट रहा है, काहे टेंशन। आप upsc का चक्कर काट रहे हो, upsc किसी और का काट रही है, वो जो काट रहे है वो किसी और का, सब जगह चक्कर ही चक्कर है। तो पृथ्वी की दूसरी गति सूरज के चारों ओर एलिप्टिकल जो उसके ऑर्बिट में है वो है उसका एनुअल मोशन, वार्षिक गति, या जिसको हम दूसरा नाम दिया परिक्रमण गति, रेवोल्यूशन। तो 365 दिन 5 घंटे और 48 मिनट, इसको हम बोलते हैं एनुअल मोशन। आप बोलोगे सर जी हम तो फिर 365 दिन का एक साल मानते हैं, ये 5 घंटे और 48 मिनट इनका क्या खता है प्रेम बाबू, इनको क्यों छोड़ दे रहे? कोई खता नहीं है, हम चौथे साल में जाके इसको एडजस्ट करेंगे, ये पूरा नहीं है, है ना, पूरा नहीं है, 365 दिन है। तो हर चौथे साल हम क्या करेंगे, 365 दिन के 5 घंटे 48 मिनट ले लिए, अगले साल के भी 5 घंटे 48 मिनट ले लिए, उससे अगले साल के 5 घंटे 48 मिनट, और चौथे साल में जाके जोड़ देंगे, हम बना देंगे लीप ईयर। तो ये लीप ईयर बन जाएगा बच्चा, फिर ये बन जाता है लीप ईयर। तो रेवोल्यूशन सूरज के चारों तरफ काटना। चले तो ये देख लो ये किस तरीके से है बच्चा। और जब earth, this is sun, this is sun, ये हमारी अर्थ है बच्चा, this is earth, this is earth, चारों तरफ चक्कर काट रही है, साल के अलग अलग समय में अलग अलग पोजीशन है। तो इसको हमने क्या बोला, रेवोल्यूशन। लेकिन ये एलिप्टिकल जो इसका ऑर्बिट है उसमें क्या है ना, ऐसा नहीं है कि ये ऑर्बिट था और इसके बीचों बीच में सन है, नहीं। अरे भाई किसी मिस्त्री ने जाके सेट थोड़ी ना कर दिया सन को वहां पे। नेचुरली जो उसकी पोजीशन है वो सेंटर में ना होके थोड़ा सा इधर है, मतलब सन का पोजीशन ये ना होके, ये वाली पोजीशन ना होके सन की क्या है पोजीशन, उसकी पोजीशन थोड़ा सा ऐसे मान लो। तो कहीं तो ये नजदीक है अर्थ के, कहीं ये दूर है अर्थ से, इस वाले ऑर्बिट में। तो कहीं ये नजदीक है जिसको हम क्या बोलते हैं, पेरिहीलियन। पेरिहीलियन का मतलब उपसौर, उपसौर मतलब सूरज पृथ्वी के सबसे ज्यादा नजदीक। और जब वो अर्थ से सबसे ज्यादा दूर है, ये कहीं 3 जुलाई 4 जुलाई चल जाएगा, उससे परेशान मत होना। That is called aphelion, अपसौर। ये अपसौर है बच्चा, ये सूरज से दूर है। सेम चंद्रमा के साथ भी ऐसा है, चंद्रमा के साथ भी ऐसा है। भाई देखो चंद्रमा भी तो चक्कर काट रहा है, चंद्रमा हमारी अर्थ का चक्कर काट रहा है, ये अर्थ है, इस अर्थ का चक्कर काटता है चांद, तो चांद है ये, this is moon, यहां पे मून, तो मून कभी अर्थ के नजदीक होगा, that is perigee, और मून जब अर्थ से मैक्सिमम डिस्टेंस पे होगा that is apogee, अपभू, और जब नजदीक होता है उपभू।
है ना। अप उप, आपने संस्कृत में हिंदी में पढ़ा होगा ना, उपनिषद में जैसे उप बोला है ना, गुरु के नजदीक बैठ के ग्रहण किया गया, उपस्थित यानी कि जो नजदीक बैठा हो, तभी तो उप, अप मतलब जो दूर हो, तो उस तरह से बोलिए, ठीक है। और मैंने ये भी बताया, आप सोचोगे 3 जनवरी को धरती सबसे नजदीक, तो फिर हमें ठंडी कहाँ लगती है, है ना, हमें ठंडी कहाँ लगती है? ये भी तो होगा ना कि जब 3 जनवरी आपने बोला पृथ्वी सूरज के सबसे ज्यादा नजदीक है, तो हम जैकेट पहन के क्यों घूमते हैं सर? उसका रीजन है उस टाइम पे अर्थ क्या है, जो हमारा जो सूरज है वो दक्षिणी गोलार्ध में चमकता है। दक्षिणी गोलार्ध का मतलब ऑस्ट्रेलिया में चमक रहा है, तो ऑस्ट्रेलिया में 3 जनवरी के आसपास चले जाना, कड़ाके की गर्मी मिलेगी आपको। हम हैं उत्तरी गोलार्ध में, हम उत्तरी गोलार्ध में, वहां पे ठंड है। सूरज का पोजीशन, अर्थ का पोजीशन सूरज के रिलेटिवली साउथ में, साउथ वाला जो अर्थ का पार्ट है, सदर्न हेमिस्फीयर है, वहां है, वो उसका एक कारण हो गया। तो मैंने बोला हर चौथे साल वो एक वर्ष 365 दिन का होता है, हर चौथे साल वो 5 घंटे 48 मिनट कुछ बचता है, हर फोर्थ ईयर में जाके उसको एडजस्ट कर देते हैं और वहां से बन जाता है हमारा लीप ईयर। समझ गए ना, उसको हम बोलते हैं लीप ईयर। हर चौथे साल क्यों बनता है, ठीक है, यस। फिर और क्या कहता है, इफेक्ट ऑफ this revolution. ये कहता है इस रेवोल्यूशन के इफेक्ट क्या है। पहला, आयन वृत्तों का निर्धारण। सर जी ये आयन वृत्तों का निर्धारण बताओ, समझ में आ रहा है क्या इसको? बोलिए। देखो आयन वृत्त क्या है, what is this solstice. मैं आपको एक चीज बताऊं, जब अर्थ सन के चारों तरफ रेवोल्यूशन करती है बच्चा, एक तो ये अपने एक्सिस पे झुकी हुई है, झुकी हुई है क्या, कितनी, 23.5 डिग्री तक झुकी हुई है, ये अपने एक्सिस पे झुकी हुई है अर्थ, ठीक है, इस तरह से है, इस तरह से है। और ये उसके बाद सूरज के चारों तरफ चक्कर काट रही है, उसके बाद ये क्या कर रही है, ये सूरज के चारों तरफ, बीच में सन है, सन के चारों तरफ अर्थ चक्कर काट रही है। अब इस अर्थ का और सन का रिलेटिव पोजीशन चेंज होता है, कभी यहां आया, कभी अर्थ यहां आएगी, कभी अर्थ यहां आएगी, कभी अर्थ यहां आएगी। तो इस पोजीशन में जो सन की जो रेज है या सोलर रेडिएशन है या सूरज की किरणों का पृथ्वी तक पहुंचना और उसका जो एंगल है वो चेंज होता रहता है। इसी वजह से आपने देखा होगा जो हमारा पोलर रीजन है वहां पर सूरज की किरणें तिरछी, और 6 महीने हम ऐसा मानते हैं कि 6 महीने पोलर रीजन के अंदर कुछ क्षेत्र ऐसे हैं वहां 6 महीने का दिन और 6 महीने की रात। ऐसा क्यों?
वो किस वजह से है? वो अर्थ का और सन का रिलेटिव पोजीशन, सेकंड अर्थ का अपने एक्सिस पे टिल्ट होना। तो हमें यह पता चला कि सन के और अर्थ की जो पोजीशन ऐसी है, साल भर एक ऐसी पोजीशन रहती है कि सूरज कभी भी हमारे सर के ऊपर है ना, बिल्कुल ऐसे जैसे आप ऐसे हो, आप ऐसे हो, सुनो, हमारे सर के बिल्कुल ऊपर ऐसे यहां सूरज, केवल केवल हमारा ये जो सूरज का जो ये चमकना है इस तरह का, ये जो सूरज का चमकना है, ये हमारी ग्लोब है, this is 0 degree, ये हो गया हमारा 23.5 डिग्री नॉर्थ और this is 23.5 degree south. तो ये इस क्षेत्र के बीच में जो जितने भी लोग रहते हैं, आप, मैं, हम सभी जो भी इस क्षेत्र तक रहते हैं, इसको हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ये है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। मकर रेखा नीचे वाली, ये है हमारी मकर रेखा और ये वाली है हमारी कर्क रेखा। तो सूरज की किरणें बिल्कुल लंबवत इस क्षेत्र तक ही पड़ती है। तो इसी को हमने क्या बोल दिया? समर सोल्स्टाइस और विंटर सोल्स्टाइस, समर सोल्स्टाइस और विंटर सोल्स्टाइस। तो इन अयन वृत्तों का निर्धारण किसकी वजह से हुआ बच्चा? रेवोल्यूशन की वजह से। बोलो समझ में आया या नहीं? ठीक है, तो ये समझा देता हूं मैं आपको अयन वृत्तों का निर्धारण। आ गई ये पूरी कहानी समझ में? तो सेकंड है दिन और रात की लंबाई में अंतर। देख लो मैंने आपको क्या बोला था, दिन और रात का होना रोटेशन और दिन और रात की ड्यूरेशन, दिन बड़े रातें छोटी, रातें बड़े दिन छोटे, ये this is also just because of revolution. And third जो हमारा सीजन चेंज होता है, कभी गर्मी है ना, कभी ठंड, कभी पतझड़, इस तरह से जो हमारा सीजन चेंज हो रहे हैं, that is also just because of revolution. तो रेवोल्यूशन के तीन मेजर इंपैक्ट हमें दिखते हैं, और भी बहुत सारे इंपैक्ट है। तो अयन वृत्तों का निर्धारण, दिन और रात की लंबाई में अंतर और ऋतु परिवर्तन, एक एक करके जानते हैं इसको। ठीक है, हाँ बच्चा मेरी कोशिश तो यही है अभी एंटायर geography तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जो मुझे लगता है मेरा जितना एक्सपीरियंस है आपसे तो शायद थोड़ा ज़्यादा ही होगा यूपीएससी एस्पायरेंट के रूप में, और geography से पिछले अब तो 19 साल का नाता हो गया है ना, 18-19 साल का जो मेरा geography के साथ रिलेशनशिप है, 19 साल से इस विषय से कभी एक स्टूडेंट के रूप में, उसके बाद एक यूपीएससी एस्पायरेंट के रूप में और उसके बाद यूपीएससी फैकल्टी के रूप में। तो मुझे जो टॉपिक लगते हैं और यूपीएससी के पीवाईक्यूज का एनालिसिस देखते हुए geography के ऐसे हम 25 से 30 टॉपिक छाटेंगे जो मुझे लगेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सब कुछ नहीं पढ़ेंगे बच्चा, विजेता सीरीज है, थोड़ा सा क्रैश कोर्स है, तेजी से बढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट चीज़ों को हाईलाइट करेंगे ताकि हम मैक्सिमम एग्जाम में कंफर्टेबल पोजीशन में पहुंच जाए। और पूरी टीम इस तरह से काम करेगी तो I hope अगर हम सब लोगों ने मिलके 35-40 क्वेश्चन भी, हमारा टारगेट ये है कि हम जितनी फैकल्टीज़ है, चाहे पॉलिटी के, हिस्ट्री के चंचल सर हो, मैं geography environment और जो त्रिवेदी सर है इकोनॉमी, हम सबका टारगेट है कि हम 35-40 क्वेश्चन के नज़दीक लेके चले जाए आपको। साल भर आपने भी बहुत कुछ पढ़ा होगा बच्चा, हम अगर आपको उस 35-40 क्वेश्चन की रेंज में ले जाके कंफर्टेबल करा पाए और कुछ साल भर की आपकी नॉलेज भी काम आएगी, पढ़ा हुआ एक साल डेढ़ साल, और आपने किसी भी तरीके से 45 से 50 क्वेश्चन को ठीक करने का वो जादुई आंकड़ा टच कर लिया तो आप मुख्य परीक्षा लिख दोगे। सीसेट की क्लास चली रही है, मैंने कॉम्प्रिहेंशन करा दी, अभी कॉम्प्रिहेंशन के 6-7 सेशन और लेके आऊँगा मैं। 2023 का पेपर भी सॉल्व कराना है और सीसेट में आनंद पांचाल सर हमारे रीजनिंग और मैथ्स को करा रहे हैं। तो एक कंफर्टेबल पोजीशन में आपको ले जाने का हमारा प्रयास है, तो आप साथ दोगे तो इसको और भी बड़ा करेंगे, है ना। ठीक है, तो आ जाओ बच्चा, एक एक करके देखते हैं, एक एक करके। अच्छा ये तो आप जानते हो, ये देखो जो अर्थ का पोजीशन है सन के रिलेटिवली चारों तरफ ये चेंज हो रहा है बच्चा। तो मैंने आपको बोला था समर सोल्स्टाइस, विंटर सोल्स्टाइस, है ना। यहां पे कर्क रेखा पर जब लंबवत चमकता है, मकर रेखा पर लंबवत चमकता है। साल में दो अवधि ऐसी होती है एग्जैक्टली हमें विषुवत रेखा पर सर के ऊपर चमकता है, जिसको हम विषुव के नाम से जानते हैं, इक्विनॉक्स के नाम से जानते हैं। तो एक ये है 21 मार्च 23 सितंबर की स्थिति, ये 21 जून और ये 22 दिसंबर की स्थिति है हमारी। समझ में आया बच्चा? 22 दिसंबर, 21 जून, 21 मार्च, 23 सितंबर। कई बार यूपीएससी 22 मार्च भी लिख सकता है, 21-22 मार्च, तो घबराना मत। ये 23 सितंबर है, अगर वो 22-23 सितंबर लिखे तो भी चल जाएगा, कोई तकलीफ तो नहीं है ना।
हाँ, अभी मैं एक एक करके समझा देता हूं। वर्ष में दो बार, पहले मैंने क्या बोला था, डिटर्मिनेशन ऑफ सॉल्स्टाइस में काम आता है हमारा रेवोल्यूशन। तो साल में दो बार सूरज भूमध्य रेखा पर बिल्कुल दोपहर में सर के ऊपर उसकी पोजीशन होती है, जिसे हमने क्या बोला, इक्विनॉक्स बोला। 21 मार्च और 23 सितंबर की ये स्थिति है। तो ये कहाँ है इसमें, this is 21 मार्च 23 सितंबर की पोजीशन है, जिन्हें उत्तरी गोलार्ध में क्रमशः नदर्न हेमिस्फीयर में, जहां आप और हम रहते हैं, नदर्न हेमिस्फीयर मतलब इक्वेटर के नॉर्थ, जिसको हम वसंत विषुव और शरद विषुव बोलते हैं, स्प्रिंग इक्विनॉक्स और ऑटम इक्विनॉक्स। क्लियर है? तो ये इन सोल्स्टाइस को डिसाइड करने में रेवोल्यूशन ही हेल्प कर रहा है हमें। सेकंड पोजीशन, फिर क्या हुआ, उसके बाद 21 जून की स्थिति आई जब वो उत्तरी गोलार्ध में उसका कर्क रेखा पे पोजीशन है। उसके बाद 22 दिसंबर जब दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा पर पोजीशन है। तो this is called Tropic of Cancer या नदर्न सोल्स्टाइस या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न या सदर्न जो हमारा सोल्स्टाइस है। क्लियर है इतना? बोलो जल्दी से बताओ बच्चा, क्लियर? उसके बाद तो जो कर्क रेखा पर चमकता है उसको हम कैंसर सोल्स्टाइस या समर सोल्स्टाइस भी कहते हैं, और जो वो विंटर उस पे चमकता है that is Makar Sankranti, कर्क संक्रांति, शीत अयंत और ग्रीष्म अयंत होता है वो। चलते, ये पोजीशन है मार्च, सितंबर और उसके बाद दिसंबर और जून, ये पोजीशन है बच्चा हमारी। क्लियर है? रेवोल्यूशन की वजह से ही हमारा डिटर्मिनेशन ऑफ सोल्स्टाइस हुआ, आयन वृत्तों का निर्धारण। नेक्स्ट चलते हैं। तो ये मोशन हमने देख लिया, ऐसे साल भर में चारों तरफ चक्कर काट रही है। फिर दिन और रात की लंबाई में अंतर आया, तो 21 जून उत्तरी गोलार्ध के समीप है, दक्षिणी गोलार्ध से दूर है। हमने बोला ना सूरज कभी नजदीक है अर्थ के तो अर्थ कभी दूर है सूरज से, मतलब अर्थ कभी नजदीक है तो कभी दूर है। तो 21 जून के दिन क्या होता है, उत्तरी गोलार्ध नियरेस्ट होती है, मतलब वहां पे जो पोजीशन है, सूर्य उत्तरी गोलार्ध के समीप होता है और दक्षिणी गोलार्ध से दूर होता है। उत्तरी गोलार्ध में इस टाइम समर सीजन है, दक्षिणी गोलार्ध में इस टाइम विंटर सीजन है। और समर सीजन में दिन बड़े होते हैं और रातें छोटी। अभी आप देखना दिन बड़े हैं, 7:30 8 बजे तक दिन छिपेगा, अगले दिन सुबह 5:30 बजे निकल जाएगा। लेकिन एट the same time अभी आप सदर्न हेमिस्फीयर में चले जाओ, दक्षिणी गोलार्ध में चले जाओ, वहां पे दिन छोटे हैं और रातें बड़ी है। तो दिन और रात की लंबाई में अंतर किससे जुड़ा हुआ है बच्चा? एक बार कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बताओगे, दिन और रात की लंबाई में अंतर किससे जुड़ा हुआ है?
किससे जुड़ा हुआ है? रेवोल्यूशन। लेकिन मैंने आपको पीछे भी बताया था, अर्थ का अपने अक्ष पे टिल्टेड है ना, उसका जो झुकाव है, उसका झुकाव होना एक तो कारण वो था बच्चा, और दूसरा कारण हमने क्या देख लिया, बड़ा रेवोल्यूशन। एक और नया चीज आ गई, पृथ्वी का अपने नत अक्ष पर, झुके हुए अक्ष पर रेवोल्यूशन होना। आई बात समझ में? Yes, that's great. Next चलते हैं बच्चा, नेक्स्ट चलेंगे। 22 दिसंबर को सूरज क्या होता है? दक्षिणी गोलार्ध के समीप होता है। सदर्न हेमिस्फीयर में गर्मी है, नदर्न हेमिस्फीयर में ठंड है। हम रजाइयों में बैठे हैं और वो लोग वहां पे एसी चला के बैठे हैं दक्षिणी गोलार्ध में। तो ग्रीष्म ऋतु होती है दक्षिणी गोलार्ध में और उत्तरी गोलार्ध में होती है शीत ऋतु। तब क्या होता है? नदर्न हेमिस्फीयर में दिन छोटे और रातें बड़ी, और सदर्न हेमिस्फीयर में दिन बड़े और रातें छोटी। उल्टी है जो नॉर्थ और साउथ। तभी तो हम बोलते हैं यार तुम उत्तर हो तो हम दक्षिण है। क्यों बोला जाता है? बिल्कुल अपोजिट बोला जाता है इसको। क्यों बोला जाता है कि तुम उत्तर तो हम दक्षिण, तुम नॉर्थ पोल तो हम साउथ पोल, अपोजिट है बिल्कुल। उसके बाद उपसौर और अपसौर की पोजीशन बता दिया। जब वो सबसे दूर होती है that is aphelion, जो सबसे नजदीक होती है that is perihelion. वो डेट याद रखना, इधर 3 जनवरी उधर 4 जुलाई, मैंने लिख के भी दिया आपको यहाँ पे। ये कुछ ऐसा है, this is सन, ये कभी नजदीक है और ये कभी दूर है, इतनी भी नजदीक नहीं है, मतलब समझाने के लिए बता रहा हूं। This is aphelion अपसौर and this is perihelion उपसौर। बात आई समझ में? तो ये रहा, तो ये इसकी डिस्टेंस देख सकते हो 15.2 करोड़ किलोमीटर है और ये 14.7 करोड़ किलोमीटर। पूछ ले upsc कभी, तो ये मिलियन में और मैंने इसको करोड़ में कन्वर्ट कर दिया। फिर सेम अपहीलियन और पेरिहीलियन की डेट्स है, ये 4 जुलाई है, this is aphelion maximum distance, और सेकंड है उपसौर है, ये this is of 3 January 14.7 crore kilometre. ऐसा कारण क्यों है? क्योंकि अर्थ बिल्कुल सर्कुलर पाथ पे चक्कर नहीं काट रही, एलिप्टिकल पाथ पे कर रही है, तो इसका रीजन ये है। नेक्स्ट चलते हैं हमारे पास, चलो ये मैंने आपको दिखा दिया। पीडीएफ आपको मिल जाएगा। पीडीएफ आपको कहां मिलेगा मैं आपको बता देता हूं। पीडीएफ कहां मिलेगा, पीडीएफ के लिए बच्चे परेशान हो रहे होंगे। दो चैनल हैं हमारे पास, Happy Valley Academy अभी आप जिस चैनल पे पढ़ रहे हो इसका Telegram Channel है Happy Valley Academy Warriors. अभी वाली क्लास का पीडीएफ तो इसी चैनल पे मिलेगा। जौन सी क्लास होगी Happy Valley Academy second, जो हमारा चैनल है Happy Valley Academy Rise, इस पे उस चैनल पे जो क्लास होगी उसकी पीडीएफ मिलेगी, इस पे जिस चैनल की जो क्लास होगी उसकी मिलेगी, और ये आपको ऐप पे भी मिल जाएगी। सेम नाम से हमारा Telegram Channel है, आप सर्च कर लेना, मिल जाएगा बच्चा। और ऐप पे तो 1000% मिलेगी, टेलीग्राम पे भी मिल जाएगी और ऐप पे भी मिल जाएगी। टेलीग्राम की तो क्या आते हैं ना, बाद में कई बार डिलीट भी हो जाती है, ऐप वाली डिलीट नहीं होगी, ऐप की तो परमानेंट ही है। तो आज की क्लास के बाद ये आपको ऐप पे भी मिल जाएगा और टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, ठीक है क्या? ओके, नेक्स्ट चलते हैं बच्चा। अब आपके दो तरह के अक्ष होते हैं बच्चा, एक हमारा होता है ज्योग्राफिकल एक्सिस और एक होता है मैग्नेटिक एक्सिस। भाई पृथ्वी एक चुंबक की तरह भी तो बिहेवियर करती है, और चुंबक में भी तो पोल होते हैं, नॉर्थ पोल साउथ पोल। और एक हमने बोला कि अर्थ की वो इमेजिनरी लाइन जो सेंटर से होते हुए नॉर्थ और साउथ से होके जा रही है, that is geographical axis. समझ गए बच्चा? ये अर्थ है हमारी, this is earth, ये अर्थ है, ये अर्थ है, वो जो बीचों बीच से होके जा रही है, इधर नॉर्थ पोल से और इधर साउथ पोल से, सेंटर से होते हुए, इसको हमने बोला ज्योग्राफिकल एक्सिस, भौगोलिक अक्ष है ये हमारा, this is भौगोलिक। लेकिन पृथ्वी एक चुंबक की तरह भी व्यवहार करती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है, तो इसका मैग्नेटिक एक्सिस भी है। तो क्या ज्योग्राफिकल एक्सिस और मैग्नेटिक एक्सिस सेम है? तो जवाब है ना, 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 नहीं भैया। ये देख लो, ये लो, ये ज्योग्राफिकल अगर नॉर्थ पोल था तो यहां पे देखो मैग्नेटिक नॉर्थ इससे थोड़ा सा अलग है, तो सेम नहीं है। और ये मैक्सिमम 11 डिग्री का एंगुलर डिस्टेंस है, 11 डिग्री के आसपास की कोणीय दूरी का डिफरेंस है दोनों के बीच में। कोणीय दूरी तो जानते हो ना बच्चा, अगर ये 0 डिग्री, ये 90 डिग्री, अब यहां से खींचना शुरू करते हैं 1 degree, 2 degree, 3 degree, 4 degree, ऐसे करके खींचते खींचते जाएंगे 90 डिग्री तक। तो कहते हैं इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, सपोज करो ये 0 डिग्री है तो यहां मैं बोलता हूं ये 11 डिग्री है, तो इतना दोनों के बीच में डिफरेंस है, 11 डिग्री तक का एंगुलर डिस्टेंस है। बात आई समझ में? चलते हैं। तो ये देखो बच्चा, ये मैग्नेटिक मेरिडियन और ज्योग्राफिकल मेरिडियन के बीच में डिफरेंस है, ये not same. तो आप इसको यहां पे ऐसे देख सकते हैं, 11 डिग्री के आसपास का फर्क है, 11 डिग्री के आसपास। आपके सामने upsc का एक क्वेश्चन लेके आया हूं, पढ़ो ये क्वेश्चन, upsc PYQ है, ये वाला क्वेश्चन पढ़ो और जवाब दो मुझे।
अलग अलग ऋतुओं में दिन और रात्रि के समय में विस्तार में भिन्नता किस कारण पे होती है? बोलो, क्या उत्तर होगा इसका बच्चा? क्या आंसर लग रहा है आपको इसका? मैंने आपको क्या बोला था, दिन और रात का होना वो रोटेशन से जुड़ा हुआ है, लेकिन दिन और रात के ड्यूरेशन की अगर बात आ जाए तो क्या मैंने बताया था, एक तो उसका अपने अक्ष पर झुका होना और सेकंड क्या, सूरज के चारों तरफ चक्कर काटना। तो उस हिसाब से पृथ्वी का नत अक्ष पर, अपने झुके हुए अक्ष पर सूरज के चारों तरफ चक्कर काटना, revolution of the earth on a tilted axis. तो ये देख लीजिए, आंसर ऑप्शन डी इसका सही आंसर हुआ। तो इस तरीके से आज का सेशन, एक टॉपिक एक क्लास एक टॉपिक है ना, geography के 25-30 टॉपिक, ऐसे ही environment के 25-30 टॉपिक मैं करा दूंगा। और सुन लो, इसमें भी एक चीज एक्स्ट्रा है आपको, इसके अलावा भी मिलेगा। अरे मेरे बच्चों, मैपिंग वाली क्लास इससे अलग है, लोकेशन वाली जो क्लास होगी इससे अलग होगी। ये सारी चीजें तो मंडे से सैटरडे के बीच में कराई जाएगी। अभी हमारे पास 5, 8, 10 संडे भी है, कम से कम 8 संडे है, तो संडे के दिन भी आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। उसमें मैपिंग की क्लासेस होगी हमारी, और जो साल भर के करंट अफेयर में चर्चा में रही लोकेशंस है वो भी होगी, वो इन सबसे अलग है। खुश रहो आप बस। ये ऐप को डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से, ठीक है। और ये दो चैनल है, मैंने बता दिया, Happy Valley Academy Rise और Happy Valley Academy Warriors. तो जो क्लासेस हमारी वॉरियर्स वाले यूट्यूब चैनल पे चल रही है उनकी पीडीएफ वॉरियर्स पे मिलेगी, और जो राइज पे चल रही है वहां पे, और एप्लीकेशन है उस पे तो सबकी मिलेगी, राइज की भी पीडीएफ मिलेगी और वॉरियर्स की। अगर आपको एक साथ चाहिए तो ऐप डाउनलोड कर लेना, वहां मिल जाएगी। और आपको कोई भी डाउट हो एडमिशन से रिलेटेड, ये कैसा भी, ये दो नंबर आपके सामने दिए गए हैं। तो आज के लिए इतना ही। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले बच्चा। मिलते हैं फिर कल एक और धांसू तकड़े सेशन के साथ।